राइबरेली जिलेक के लागन कुत्वाली छेत के बिल्खा गाउं में उस समय हरकम बज गया जब संदिक परिसितियों में विवाहिता का घर के अंदर खासी के फंदे से छूलता हुआ अस्व पाया गया फिलाल सव की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची और सव को कबजे मिलेकर पोस्ट माटम के लिए भेजिया है वही मृत्का के माईके वाले सस्वराली जनों पर हच्चा का आरोप लगा रहे हैं उनका कहना है कि मृत्का को दहज के लिए लगाता परतारित किया जा रहा था और उसकी हच्चा की गई है आपको बता दे मृत्का रानी देवी का विवा मुकेश कुमार से तीन वर्ष पूर हुआ था मृतका रानी देवी फात्यपूर जनपत की रहने वाली थी और उसका विवाग पिलखा गाउन लिवासी मुकेश कुमार से हुआ था मृतका के पिता का आरोप है कि लगातार तीन वर्थों से मृतका को सस्वाली जन उसके परिशान कर रहते और दहज की मांग कर रहते दहज ना देने पर उसकी हत्या की गई है फिलाल पुलिस सभी बिंदों पर जाज़ परताल सुरू कर दी है और मृतका किसों को पोस्पाटम के लिए भेज़ दिया है क्या सूचना मिली आपको सूचना मिली कि फांसी लार्की लगा लिया फिर फिर का भी आवा हम आपको क्या लग रहा है क्या बेटी से बात हुई थी कल हुई थी क्या बताया का चार दिन तीन चार दिन से खाना नहीं देन बनावे का नकूश तो इंतार नहीं देत रही सास असे रही आप बीठी कहा दरते है का अ तो आको क्या लग रहा हुई अजिए बेटीं साथ है क्या किया इतो अंदौिया दम्या दीया का तर दोसे भी पॉसार लगा भी का देतिया है अ कि तो थाने में सिकायत दी आ खाने में ते काई ती पतर दिया ना अजी? अजी ने, अजी दे में जाए